हर हर महादेव, जय श्री कृष्णा। हेलो एवरीवन, मैं मनीषा आप सबका स्वागत करती हूँ। आज मैं जो है कुछ नया बनाने जा रही हूँ और जिसको हिंदी में बोलते हैं सूजी का हलवा और यहाँ पे gujrat में बोलते हैं जिसको रवा, तो उसको हलवा भी बोलते हैं, रवे का हलवा। तो आज मैं फर्स्ट टाइम उसको ट्राई करने जा रही हूँ कि देखा है मैंने वो कैसे बनता है, कई बार मम्मी ने बनाया है मेरे सामने वो कैसे बनता है, लेकिन आज जो है मैं खुद उसको बनाने जा रही हूँ और जहाँ भी मुझे ज़रूरत पड़ेगी वहाँ मम्मी जो है मेरी हेल्प करेगी। तो चलिए अब मैं चलती हूँ सीधा किचन में और शुरू करती हूँ मैं हलवा कैसे बनाऊँगी। मुझे पता नहीं सक्सेस हो पाऊँगी या नहीं, लेकिन चलिए अब मैं शुरुआत करने जा रही हूँ सूजी के हलवे। सो गाइस, जो अभी हमें बनाना है सूजी का हलवा, तो सूजी का हलवा के लिए अभी यहाँ देखिए मैंने ये लिया है घी। तो घी को अब मैं डाल दूंगी एक कढ़ाई। यहाँ पे देखिए मैंने कढ़ाई में जो है मैंने घी डाल दिया है और इसमें जो ये आपको नज़र आ रहा है ये है काली द्राक्ष, जो किशमिश बोलते हैं जिसको, ये उसमें मैंने घी को एकदम अच्छी तरह से गर्म करके फिर मैंने इसमें डाला है ब्लैक कलर का किशमिश जो है वो मैंने घी में ही डाल दिया है ताकि वो अच्छी तरह से फूल जाए। और अभी मैं इसमें डालने जा रही हूँ ये है देखिए काजू। तो अभी सारे काजू जो है मैंने इसमें डाल दिए हैं। सूजी का हलवा जो है इसको अच्छी तरह से पहले रोस्ट करते हैं, लेकिन मैं अभी यहाँ पे ये सब जो है इनके अंदर डाल रही हूँ ताकि पहले जो मैं ये ड्राई फ्रूट्स जो है वो अच्छी तरह से रोस्ट हो जाने चाहिए। तो अभी मैंने इसके अंदर जो है मैंने काजू डाल दी और जो फ्लेम मैंने बहुत ही लो रखी है ताकि ये जलने की कोई चांस ना रहे। तो लो फ्लेम पे अभी देखिए किशमिश और काजू जो है वो फ्राई हो रहे हैं घी के अंदर। और अभी मैं इसमें डालूंगी बादाम। सो गाइस, आप देख सकते हैं कि ये जो है काजू और किशमिश जो है वो अच्छी तरह से रोस्ट हो गई है। अभी मैं इसमें डालने वाली हूँ बादाम। तो देखिए अभी बादाम जो है वो हमने इसमें डाल दिया है। अब इनको जो है अच्छी तरह से हमें हिलाते रहना है। देखिए ये सारी चीज़ें जो है वो अच्छी तरह से रोस्ट हो जानी चाहिए। देखिए अभी इसको मुझे हिलाना है। इनको मैंने घी के अंदर डाला है। देखिए ये जो किशमिश, काली किशमिश जो है वो सारी अभी एकदम से फूल गई है, क्योंकि कई तरह लोग इनको अलग अलग तरीके से बनाते हैं, लेकिन फिर इनमें क्या होता है कि कुछ लोग जो है ड्राई फ्रूट्स को जो है ऊपर से डालते हैं, लेकिन मुझे अभी जो ये वाली किशमिश जो है वो चाहिए अभी सूजी के हलवे में कि किशमिश जो है वो फूली हुई हो और जो ड्राई फ्रूट हो वो रोस्टेड हो, तो इसलिए मैंने पहले इसमें डाल दिया है। तो अब मैं क्या करने वाली हूँ, अब मैं जो है इसमें डालूंगी सूजी को डालूंगी और फिर उसको मुझे हिलाते रहना है।
सो अभी देखिए मैंने इसमें जो है मैंने सूजी को डाल दिया है। अब इसको मुझे अच्छी तरह से हिलाना है। जो यहाँ पे क्या होता है कि अगर आप इसमें घी का प्रमाण जो है वो थोड़ा अच्छा मतलब ज़्यादा रखते हैं तो हलवा जो है वो उतना ही बेहतर होता है खाने में। और तो देखिए अभी मैंने जो है इनको डाला है। अभी मुझे इसको जो है अच्छी तरह से मुझे सेकना है। देखिए ये पूरा हलवा जो है वो अभी घी में हमने पहले ड्राई फ्रूट्स डाले और फिर हमने सूजी डाली। तो अभी इनको क्या करना है, मुझे इसको जो है अच्छी तरह से एकदम अच्छी तरह से मुझे इसको हिलाते रहना है। जैसे ही मैं इसको अच्छी तरह से मुझे सेकना है, जो हलवा जो है सूजी जो है उसको मुझे अच्छी तरह से सेकना है। यहाँ पे gujrat में जो है इनको बोलते हैं रवा। तो यहाँ पे देखिए हम इनको अभी आपके सामने जो हिंदी में अभी मैं इनको सूजी का हलवा बोल रही हूँ, लेकिन हम यहाँ पे ऐसे ही बोलेंगे कि रवा बनाना है। तो अभी मैं इसको सेक लूँगी। मुझे बहुत ही अच्छी तरह से इनको सेकना है और तब तक सेकना है कि थोड़ा सा जो है इसमें जो है वो ब्राउननेस जो है आ जानी चाहिए। तो ब्राउननेस के लिए मुझे इसको जो है सेकते रहना है। सो जितना हो सकेगा उतना हम अच्छी तरह से उनको सेकेंगे और फ्लेम जो है वो ज़्यादा नहीं रखेंगे, क्योंकि फिर कई जगह ऐसा होता है जहाँ पे फ्लेम ज़्यादा होती है तो फिर वहाँ पे जो है वो हलवा जो है थोड़ा सा जल जाता है। इसलिए मैं लो फ्लेम पे जो है इसको अच्छी तरह से सेक रही हूँ। तो अभी मैं इनको थोड़ी देर के लिए ऐसे ही सेकती रहूँगी, फिर आगे की प्रोसेस में क्या करती हूँ वो मैं आपको ज़रूर दिखाऊंगी, लेकिन थोड़ी देर के लिए मुझे उसको जो है ऐसे ही सेकना पड़ रहा है। सो गाइस अभी जो है मैं इसमें डालने वाली हूँ दूध। देखिए मैंने अच्छी तरह से इसको रोस्ट कर लिया है। बीच में जो मैंने अभी जगह यहाँ पे बनाई है तो मैं इसमें डालने वाली हूँ ये दूध। देखिए ये दूध जो है वो मैं पूरा दूध जो है हलवे के अंदर डाल दूँगी। मैंने एक पतीली जितना दूध जो था वो मैंने इस हलवे में अभी डाल दिया।
કેવું ખાંડ.
सो अभी यहाँ पे देखिए दूध डाल दिया हमने। अब ऊपर से हम इसमें डालेंगे शक्कर डालेंगे। तो शक्कर कितनी डालनी है, कई बार जिन लोगों को ज़्यादा मीठा पसंद है तो वो ज़्यादा शक्कर डालेंगे और जिनको कम पसंद है वो कम शक्कर डालेंगे। तो अभी मैं है यहाँ पे इतनी शक्कर जो है मैं इसमें डाल दूँगी, क्योंकि शक्कर को जो है दूध के तुरंत बाद ही यहाँ पे डाल देंगे।
હલાવવાનું.
मम्मी जो है मुझे साइड से अभी सिखा रही है, क्योंकि हलवा जो है वो मैं पहली बार बना रही हूँ, तो वो मुझे यहाँ से सिखा रही है कि मुझे किसके बाद क्या डालना है और फिर इसको कैसे करना है। तो देखिए अभी मैंने यहाँ पे इसको जो है हिलाना शुरू।
પૂરતું થાય બસ.
सो अभी शक्कर डाल दिया मैंने, दूध भी डाल दिया। अब इसको जो है एकदम से हिलाते रहना है, अच्छी तरह से हिलाना है जब तक ये एकदम अच्छी तरह से मिक्स ना हो जाए। इसको जो है मुझे हिलाते रहना है। तो अभी तकरीबन मैं 2 या 3 मिनट जो है मैं इसको जो है अच्छी तरह से हिलाती रहूँगी, क्योंकि ये जलना भी नहीं चाहिए और कच्चा भी नहीं रहना चाहिए। तो मैंने फ्लेम जो है मैंने लो रखी है, क्योंकि लो फ्लेम पे करूँगी तो मैं अपने अनुसार इसको जो है बना सकती हूँ, वरना अगर हाई फ्लेम होगा तो फिर प्रॉब्लम क्या होगा कि कई तरह से जो अलग अलग साइड से वो जल सकता है। तो इसीलिए मैंने अभी इसको लो फ्लेम पे मुझे बस इनको घुमाते रहना है ऐसे। ये जो मेरे हाथ में चम्मच है, चम्मच को पूरी तरह से घुमाते रहना है। अभी यहाँ पे क्या खुशबू आ रही है, मैं कृषि को पूछूंगी। कृषि, खुशबू आ रही है?
हाँ।
कैसी खुशबू आ रही है?
हैं?
अच्छी खुशबू आ रही है?
हाँ।
अच्छी खुशबू आ रही है कृषि को। तो चलिए अभी मैं सक्सेस हो गई कि किसी को तो अच्छी खुशबू आई। आप लोगों को खुशबू नहीं आएगी, लेकिन देखकर आपको मुझे बताना है कि मैंने हलवा कैसा बनाया है। ये हलवा जो है मैं पहली बार बना रही हूँ। मैं टेस्ट करूँगी और मैं ऑनेस्टली बताऊँगी कि मैंने अच्छा बनाया है या नहीं बनाया है। लेकिन पहले जो है दोपहर की थाली में भगवान को भोग लगेगा, उनको चढ़ाने के बाद जो है हम खाएंगे। तो अभी मैं इसको टेस्ट नहीं कर सकती, लेकिन बाद में मैं फिर आपको बताऊंगी कि जो हलवा है वो कैसा बना है। तो चलिए अभी 2 मिनट में इसको इसी तरह से हिलाती रहूँगी। सो गाइस यहाँ पे देखिए ये बन गया है सोजी का हलवा। तो अभी देखिए आपको कैसा लग रहा है मेरा सोजी का हलवा। तो अभी जो है वो कृषि इसको टेस्ट करेगा। सो कृषि टेस्ट करो कैसा बना है सोजी का हलवा।
गरम है એટલે ठंडा नाखना है।
ठंडा करना है, गरम है इसलिए ठंडा। अच्छा थोड़ा सा लो चम्मच में, थोड़ा सा, हाँ अभी इसको टेस्ट करो। टेस्टी है।
हाँ।
चलो अभी कृषि को तो हलवा पसंद है, तो इसका मतलब है कि हलवा टेस्टी है। तो चलिए अभी आपको मुझे बताना है कि मैंने हलवा बनाया है तो अभी उसमें कौन सी चीज़ ऐसी थी जो मैंने नहीं डाली है या मेरे से गलती से रह गया है, तो कमेंट करके मुझे ज़रूर बताना। और अगर आपको मेरा video पसंद है तो please like share and subscribe. तो चलिए मिलते हैं हमारे नेक्स्ट video में। सो टाटा बाय बाय।